मध्यप्रदेश के आदिवासियों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ी सौगात दी है। राजधानी भोपाल के जंबूरी मैदान में आयोजित जनजातीय गौरव दिवस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हुए। मंच से प्रधानमंत्री ने आदिवासियों के लिए सौगात की झड़ी लगा दी। आदिवासियों के हित में उठाए गए इस कदम को लेकर BJP नेताओं और मंत्रियों का क्या कुछ कहना है, बात की हमारे वरिष्ठ सहयोगी मनोज सैनी ने।
क्या कहेंगे, कितना सफल रहा सम्मेलन? क्या जो आपने परिकल्पना की थी वो सब दिखाई दिया?
मुझे लगता है लाखों की संख्या में जो जनजाति समाज गांव, गली और मोहल्लों से आया है और जिसने माननीय प्रधानमंत्री जी को खड़े होकर ताली बजाकर अभिनंदन किया है, इससे ही कहा जा सकता है कि जनजाति समाज ने नरेंद्र मोदी जी को भी दिल खोलकर आशीर्वाद दिया है और शिवराज जी को भी आशीर्वाद दिया है। मध्य प्रदेश में और देश में जो विकास और कल्याण उनका हो रहा है, ये उसका समर्थन है।
तो ये आशीर्वाद क्या आगे चलकर, जैसा हम देख रहे थे 18 में अभी भी आपसे बात कर रहा था, चीज़ें बदली थी, खासकर जनजाति की तरफ से जो आशीर्वाद मिलना चाहिए था वो नहीं मिला, लेकिन अब जोबट जैसी सीटें भी आपके पास वापस आई है और आज के इस कार्यक्रम के बाद 23-24 में रास्ते बड़े क्लियर हैं।
मैंने पहले भी कहा था, हम विकास और लोगों के कल्याण को राजनीतिक चश्मे से नहीं देखते हैं। हमारा मंत्र है अंत्योदय, और यही हमारे प्रधानमंत्री ने कहा है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। आज उनके भाषण में भी यही कहा गया है कि पहले कहा नहीं जाता था, हम कहते भी हैं और करते भी हैं और ज़मीन पर उतार के दिखाते भी हैं, और तालियों की गड़गड़ाहट उनका समर्थन कर रही थी। इसका मतलब यह है कि देश में पहली बार, मैंने कहा ना कि सत्तावन साल कांग्रेस सत्ता में रही, लेकिन जनजाति है गौरव दिवस कभी नहीं मना, पहली बार मन रहा है। इसका मतलब यह है कि देश अंगड़ाई ले चुका है, देश नरेंद्र मोदी जी के साथ खड़ा हो गया है।
चलिए, देश नरेंद्र मोदी के साथ खड़ा है और उम्मीद ये कर रहे हैं जिस तरह से गौरव सम्मान हुआ। दरअसल मध्य प्रदेश के यदि हम समीकरणों को समझें तो ये भी जनजाति के क्षेत्र में एक बहुत अलग समीकरण है, क्योंकि करीब सैंतालीस सीटें यहाँ से आती है और भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि जो गौरव वापस चला गया था वो गौरव वापस लौट आए। तो क्या गौरव दिवस के बाद वो गौरव वापस आएगा?